फिर यहाँ पे जो है कर्मियों के निदान बता रखे कफज कर्मियों के नाम कि आंतराद, उदराद, हृदयतर, चूरू, दर्पु, सौगंधिक, मागुद, है ना। तो यहाँ पे नाम बता दिए इनके। फिर इनका प्रभाव बता रखा है कि जी में चलाना, जी में चलाता है, मुख से जल निकलता है, अरुचि होती है, अपच होता है, ठीक है, ज्वर होती है, मूर्छा होती है, जम्बाई आती है उसको, छींक अधिक आती है, आना होता है पेट में, अंगों में क्या होती है, जकड़ाहट होती है, वमन आ रहा है उसको, कृशता हो रही है और शरीर में क्या हो रहा है, कठोरता हो रही है। तो इस प्रकार से श्लेष्मज कर्मी का वर्णन कर दिए गए। अब अपन नेक्स्ट देखते हैं। तो यहाँ पे देखना मैंने इनको याद करने की जो है संख्या को ट्रिक लिख दी है, या मैंने पहले भी सूत्र स्थान में बता दिए कि अपने को पुरुषज लिखना है। फिर पुरुषज में पू, पू से क्या हो गया, पुरुषज कर्मी पाँच होते हैं। फिर र से क्या हो गया, रक्तज कर्मी छः होते हैं। फिर स से क्या हो गया, श्लेष्मज कर्मी, ये कितने होते हैं, सात होते हैं। तो इनकी जो है इस प्रकार से संख्या याद रखनी। अब जो है अपन देखते हैं कोटेशन नंबर तेरह में पुरुषज कर्मियों के निदान। तो यहाँ पे जब पुरुषज कर्मी का वर्णन कर रखा है तो इसका देखते हैं। तो ये कह रहा है कि इनका निदान जो है कफिज कर्मियों के समान होता है। तो पुरुषज कर्मियों का निदान किसके समान हो गया, कफज कर्मी। मतलब कफज कर्मी में जो दूध, गुड़, तिल, ठीक है, पुतिकलीन भोजन, संकीर्ण भोजन, वो सारे जो निदान दे रखे थे वही निदान किसके होते हैं, कफज कर्मी के होते हैं। फिर आगे देखना स्थान, स्थान तो उसका पक्वाशय है ना, इसका स्थान पक्वाशय होता है। फिर अपथ्य सेवन से अधिक बढ़े हुए वे इन आ, इस लाइन को छोड़ देना है यहाँ से और यहाँ तक, इस लाइन को छोड़ देना। अब देखते हैं इसका आकृति और वर्ण। तो पुरुषज कृमि होते हैं, उनका आकृति वर्ण कैसे होते हैं, तो इसमें बता रहा है कुछ कृमि सूक्ष्म, गोलाकार, सफेद, ऊर्णांशु संकाश मतलब भेड़ के बाल की तरह होते हैं, और कुछ कृमि कैसे होते हैं, मोटे, गोलाकार, काले, नीले, हरे और पीले होते हैं। ठीक है, तो ये इसके आकृति और वर्ण बता दी। फिर इनके नाम बता रहा है ककेरुक, मकेरुक, लेली, सुलक, ससुरा। तो इसकी ट्रिक अपन ने ककेरु मकेरु ले ससुरा, इस प्रकार से कुछ ट्रिक जो है अपन ने सूत्र स्थान में याद की थी, तो इनके नाम हो गए। फिर यहाँ पे इनका प्रभाव बता रखा है कि पुरुष कर्मियों का प्रभाव, तो इसमें देखना मल का पतला होना, तो मल का पतला कर देते हैं ये, शरीर में कृशता होती, कठोरता होती, ठीक है, रोमांच उत्पन्न होता है। फिर ये क्या करते हैं कि गुदा के मुख में सुई चुभोने की तरह पीड़ा उत्पन्न करते हैं और खुजली उत्पन्न करते हैं। और अगर ये हर्ष उत्पन्न होता है, अगर इन कृमियों में हर्ष उत्पन्न होता है तो वे क्या करती हैं, बार बार गुदा के मुख से बाहर निकल जाती हैं। तो इस प्रकार ये किसका, पुरुषज कृमि का वर्णन कर दिया गया। तो इसको एक बार और देख लेते हैं कि इनका निदान जो है कफज कृमि के समान होता है, स्थान हो गया पक्वाशय, आकृति और वर्ण क्या हो गया, कुछ कृमि सूक्ष्म, गोलाकार, सफेद, भेड़ के बाल की तरह होते हैं, कुछ कृमि मोटे, गोलाकार, काले, नीले, हरे, पीले होते हैं। अब इनके नाम हो गए ककेरुक, मकेरुक, लेली, सोलुक, ससुराद।
ठीक है। फिर इनका प्रभाव, प्रभाव में क्या लिखोगे, मल का पतला होना, शरीर में कृशता का होना, कठोरता, रोमांच उत्पन्न करना। फिर एक गुदा के मुख में सुई चुभने किसी पीड़ा, खुजली उत्पन्न करते हैं और इनमें हर्ष उत्पन्न होता है तो ये बार बार गुदा के मुख से बाहर निकलते हैं। तो ये पुरुष कृमियों के निदान हो गए। अब अपन नेक्स्ट देखते हैं कृमि रोग की चिकित्सा। तो यहाँ पे जब कृमि रोग की चिकित्सा बता रखी, तो कृमि रोग की चिकित्सा जो है तीन होती है। कौन कौन सी, एक तो अपकर्षण, एक प्रकृति विघात और एक निदान परिवर्जन। तो पहला देखते हैं अपन अपकर्षण। तो अपकर्षण में देखना कि यंत्रों से सुसज्जित वैद्य, यंत्रों से या यंत्र से रहित वैद्य हाथ से उन्हें खींचकर अपकर्षण करें, निकालें। तो मतलब कि ये बाह्य कर्मी और आभ्यंतर कर्मी। तो बाह्य कर्मियों को क्या करना है कि बाह्य कर्मियों को या तो यंत्र के द्वारा या फिर हाथ से क्या करते हैं, उनको खींचकर अपकर्षण करते हैं ना, बाहर निकाल लेते हैं। फिर इसके अलावा बता रहा है कि अपने स्थान आमाशय में स्थित कृमियों को निकालने के लिए, मतलब पुरीषज, रक्तज या फिर श्लेष्मज कृमि होते हैं ना, तो बाह्य कृमि को तो अपन यंत्र से या फिर हाथ से खींच के निकाल सकते हैं, लेकिन जो आभ्यंतर कृमि होते हैं, जो आमाशय में, पक्वाशय में या फिर जो है कहाँ पे रक्तवाहिनी धमनियों में रहती हैं, तो उनको तो यंत्र के द्वारा खींचकर नहीं निकाल सकते। तो उनके लिए किसका प्रयोग करते हैं, औषध का प्रयोग करते हैं अपकर्षण के लिए, है ना, उनको बाहर निकालने के लिए औषध का प्रयोग करते हैं। और ये अपकर्षण जो है कितने चार प्रकार का होता है। जो भेषज का प्रयोग कर रहे हैं ना, वो अपकर्षण कर रहे हैं चार प्रकार का होता है। कौन सा, शिरोविरेचन, वमन, विरेचन और आस्थापन। मतलब कि आभ्यंतर कृमि को निकालने के लिए अपन ये चार प्रकार का क्या करते हैं, शोधन। तो ये शोधन क्रम ही तो है, ठीक है। तो शोधन क्रम क्या करते हैं, चार प्रकार का अपकर्षण करते हैं आभ्यंतर कृमि को बाहर निकालने के लिए। तो इस प्रकार से ये बाह्य कृमि और आभ्यंतर कृमि का अपकर्षण बता दिया। दूसरी चिकित्सा होती है प्रकृति विघात। प्रकृति मतलब उत्पादक कारण और विघात मतलब नाश करना। तो मतलब जो उसके उत्पादक कारण होते हैं ना कृमियों के, उनका नाश करना। तो ये क-, इसमें क्या लिखोगे, कटु तिक्त कषाय, इस रस का प्रयोग करते हैं, क्षार और उष्ण द्रव्य के प्रयोग से। फिर इसके अलावा बता रहा है कि अन्य द्रव्य जो कफ और पुरुष के गुणों के विपरीत होते हैं, उनके सेवन से कृमियों का प्रकृति विघात होता है। तो प्रकृति विघात के द्रव्य बता दिए कि कटु, तिक्त, कषाय, क्षार और उष्ण, इन द्रव्यों का प्रयोग करना है। फिर इसके अलावा और कोई भी द्रव्य जो कफ और पुरुष के विपरीत गुण वाले होते हैं उनका प्रयोग करना है। तो ये किसकी होगी, प्रकृति विघात चिकित्सा होगी कृमि की। अब नेक्स्ट देखते हैं निदान परिवर्जन। तो निदान परिवर्जन में करना, निदान, निदान क्या हो गया, मतलब कृमियों को जो निदान होते हैं ना, कारण होते हैं, हेतु होते हैं, उनका परिवर्जन करना मतलब त्याग करना। तो यही बात हो रहा है कि निदान में कहे गए भावों का सेवन नहीं करना। तो निदान में जो कर्मियों के निदान बताए गए अगर उन भावों का सेवन नहीं करें या फिर उनका त्याग करना, ठीक है। फिर ये कह रहा है कि निदान के समान गुण वाले अन्य द्रव्यों का भी त्याग करना। तो एक तो निदान बताए हैं उनका सेवन नहीं करना है, या फिर निदान के समान और कोई भी द्रव्य होते हैं जो निदान के समान गुण होते हैं तो उनका भी क्या करना अपने को त्याग करना चाहिए। तो ये इसकी तीसरी चिकित्सा हो गई। तो इस प्रकार से कर्मी की चिकित्सा तीन होती है, अपकर्षण, प्रकृति विघात और निदान परिवर्जन। अब जो है यहाँ पे आपको कोटेशन नंबर 16 में अपकर्षण की विधि का विस्तृत विवेचन कर रखा है कि अपकर्षण की विधि जो है वो किस प्रकार से करनी है। तो इसमें देखते हैं, ये कह रहा है कि अपकर्षण जो मतलब आभ्यंतर कर्मी होते हैं ना, उनके उनके अपकर्षण की विधि बता रहे हैं। तो इसमें कह रहा है कि सर्वप्रथम क्या करना है, छह या सात दिन तक स्नेहन स्वेदन करवाना है। तो आभ्यंतर कर्मी का अपकर्षण किस प्रकार से करते हैं, शोधन के द्वारा। तो अपन ने देखा है कि आगे पंचकर्म में पढ़ेंगे कि शोधन से पहले क्या करता है, स्नेहन स्वेदन करवाना जरूरी होता है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन इसमें क्या करवाएंगे, छह या सात दिन तक स्नेहन और स्वेदन करवाएंगे। फिर अपन क्या करेंगे, इसको स्नेहन स्वेदन करवाने के बाद क्या करना है कि अपने को है ना कर्मियों को उबारने के लिए या फिर कर्मी कहीं अपने कोष्ठ को छोड़कर दूसरे स्थान में ना चले गए हों, है ना। कई बार क्या करते हैं, जैसे पक्वाशय आमाशय स्थान बताया तो उनको छोड़कर किसी और स्थान में चले गए हों, तो उनको वापस अपने स्थान में लाने के लिए क्या करते हैं, सुबह शाम उसको जो निदान होते हैं ना कर्मियों के निदान, मतलब दूध, गुड़, तिल, अनुपमास, मछली, तो इस प्रकार के भोजन करवाते हैं उसको, है ना। किसके लिए, कर्मियों को उबारने के लिए या फिर कर्मियों को अपने कोष्ठ में लाने के लिए। तो इस प्रकार से पहले छह सात दिन तक स्नेहन स्वेदन करवाया, फिर उसको कर्मियों को उबारने के लिए या फिर अपने कोष्ठ में लाने के लिए सुबह शाम दूध, गुड़, तिल, मछली, अनुपमास इनका भोजन करवाया। फिर क्या करना है कि रात्रि में भोजन जो है सुखपूर्वक पच जाए या फिर रोगी जो है रात्रि में सुखपूर्वक सहन कर चुका हो और रोगी की शारीरिक मानसिक स्थिति जो है सही हो और वो संशोधन के योग्य प्रतीत हो, तो उसके अगले दिन क्या करवाते हैं, एक ही दिन में कह रहा है कि आस्थापन वमन विरेचन द्वारा संशोधन करवाना चाहिए। तो एक ही दिन में उसके आस्थापन वमन विरेचन द्वारा क्या करवा दिया जाता है, संशोधन करवा दिया जाता है। तो इस प्रकार से ये जो यहाँ पे अपकर्षण विधि का विवेचन कर रखा है, मतलब विस्तृत विवेचन कर रखा है कि अपकर्षण विधि जो है किस प्रकार से करती है। अगर मान लीजिए पांच नंबर क्वेश्चन में कि ऐसे आ जाए पांच नंबर क्वेश्चन में कि कर्मी की जो है अपकर्षण विधि का वर्णन करो, तो अपने को यही वाली लिखनी पड़ेगी। और अगर वैसे नॉर्मल पूछ रहा है, ठीक है, पांच नंबर क्वेश्चन में कर्मी की चिकित्सा बताओ, तो अपन जो है ऊपर आए थे ना अपकर्षण विधि, तो वहां पे थोड़ा थोड़ा ही लिखना पड़ता है, ज्यादा इतना लिखना नहीं है, तो वहां पे जो है वो वाली लिख देंगे। अब अपन आगे देखते हैं।
तो इसमें देखना यहाँ पे बता रखा है तीन दिन या सात दिन तक आस्थापन बस्ती का प्रयोग करें। मतलब कि आस्थापन बस्ती का प्रयोग अपने को कृमि चिकित्सा में कितने दिन तक करना है, तीन दिन या सात दिन तक। तो याद रखना कि आस्थापन बस्ती का प्रयोग तीन दिन या सात दिन तक करते हैं। हम नेक्स्ट देखते हैं, इसको छोड़ सकते हैं, इतना कोई वो नहीं है। यहाँ पे देखना कोटेशन नंबर तीस में, ठीक है, यहाँ पे जो है वही चिकित्सा जो है इसकी दोबारा से बता रहा है, बस नाम इसका अलग लिख दिया है। यहाँ पे देखना संशोधनम संशमनम निदान से वर्जनम, कृमि रोग की तीन चिकित्सा बताई। पहला यह क्या है संशोधन, मतलब अपन ने अपतर्पण देखा था, अपतर्पण में क्या करवाते, संशोधन करवा रहे थे, है ना, आभ्यंतर कर्मी का, तो इसलिए इसने उसका नाम क्या लिख दिया यहाँ पे, संशोधन लिख दिया। फिर बता रहा संशमन, मतलब कि अपन प्रकृति विघात कर रहे थे, है ना, प्रकृति विघात में क्या करते, कर्मियों का अपन समन कर रहे थे, नाश कर रहे थे, तो इसलिए ये क्या हो गया संशमन, मतलब अब प्रकृति विघात की बजाय यहाँ पे क्या लिख दिया इसने, संशमन लिख दिया। और फिर तीसरा निदान परिवर्जन, ये वैसा का वैसा लिख दिया। तो इसलिए अगर कृमि की चिकित्सा में इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, संशोधन, संशमन, निदान परिवर्जन, या फिर जो पहले आई है ना अपकर्षण, प्रकृति विघात, निदान परिवर्जन, उस प्रकार से भी आ जाता है। तो ये जो है पीजी का क्वेश्चन आ जाता है, उसमें क्या लिखेंगे, संशोधन, संशमन, निदान से परिजनम, इस प्रकार से जो है ये कोटेशन क्वेश्चन में दे दिया जाता है और पूछ लिया जाता है कि ये किसकी चिकित्सा है, तो ये किसकी चिकित्सा है, कृमि की चिकित्सा है। अब अपन आगे देखते हैं कोटेशन नंबर थर्टी वन। थर्टी वन में अपने को ये वाली लाइन देखनी, हेत्वादि सप्त को गणे। तो ये पूछ लेते हैं पीजी में, ये भी पीजी का ही क्वेश्चन है कि हेत्वादि सप्त को गणे ये किसके लिए आया है, तो ये सब किसके लिए आया है, कृमि के लिए आया है। सप्त को गणे मतलब इसमें क्या बताए, कृमि में सात गण बताए ना, सात गण कौन कौन से, हेतु, स्थान, आकार, रूप, नाम, प्रभाव और चिकित्सा। इन सात चीजों का क्या कहना है, सात गणों का वर्णन किया है, है ना, कृमि में। तो इसलिए हेत्वादि सप्त को गण है, तो ये किसके लिए आई है, कृमि के लिए। और इससे मिलती जुलती लाइन आती है विज्ञेय सप्त धातु, तो ये किसके लिए लाइन होती है, विसर्प के लिए। और सप्त को द्रव्य संग्रह, तो ये किसके लिए होती है, कुष्ठ के लिए। तो इनमें कंफ्यूजन नहीं होना है, तो इनका अलग अलग याद रखना है। ये पीजी में क्वेश्चन आ जाते हैं कि विज्ञेय और सप्त धातु किससे रिलेटेड है, विसर्प से। सप्त को द्रव्य संग्रह किससे रिलेटेड है, कुष्ठ से। हेत्वादि सप्त को गण ये किससे रिलेटेड है, कृमि से। तो यहाँ पे जो अपना चैप्टर खत्म हो गया है। अब नेक्स्ट वीडियो में अपन नेक्स्ट चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।